यीशु सहाय, प्रेज द लॉर्ड। प्राय बहुत शहर में हम प्रेयर सेंटर या प्रार्थना केंद्र सबको हम देखने पाते हैं। ये अक्सर लोग वहाँ जाते हैं और अपने समस्याओं को, दुखों को, तकलीफों को और अपने बीमारियों को लेकर, और वहाँ कई बार हम देखने पाते हैं प्रार्थना योद्धा लोग उनके लिए बहुत ही विश्वासतापूर्वक प्रार्थना करते हैं। हो सकता है उनमें से कई लोग चंगे हो रहे हैं, कितने आंकड़ा हमारे पास नहीं है, परंतु लोग उम्मीद के साथ जाते हैं। ऐसा ही हम बाइबल में एक जगह के बारे में चर्चा पाते हैं जिस जगह का नाम है बेथसदा। और ये नया नियम में हम पाते हैं यूहन्ना 5 अध्याय 1 से 15 पद में हम देखने पाते हैं। यरूशलेम में उपस्थित था, यरूशलेम मंदिर के उत्तरी दिशा में था। और इस जगह को लोग जानते थे कि उस जगह पर जो कुंड था उसमें पानी हिलाया जाता था समय समय पर। किस समय ये पता नहीं था, परंतु उनका मानना था चाहे नीचे से सोता ऊपर उठता हो या तो स्वर्गदूत आकर उसको हिलाता हो, जैसे हिलता हो सबसे पहले जो पानी को छू लेता था वह बीमारी से ठीक हो जाता था। इसी उम्मीद से बीमार लोग वहाँ जमा हुए रहते थे और पानी जब बहलता दौड़ लगाते, कौन सबसे पहले छू लेगा वो चंगाई होता, अपने घरों को लौट जाता। परंतु एक व्यक्ति था जो 38 वर्ष से प्रयास करते रहा, परंतु पानी को सबसे पहले छू नहीं पाया और बीमारी की हालत में जो बचपन से उसके साथ में बीमारी था पड़ा हुआ था। और यहाँ पर बेथसदा के कुंड के पास देखने पाते हैं। बेथसदा नाम का अर्थ होता है दाया का घर, यानी कि ऐसा कह सकते हैं इस कुंड के जगह पर या कुंड में लोगों के प्रति दया हो रहा था, यह अपने बीमारियों से चंगाई प्राप्त कर रहा। कुछ विद्वानों का मानना था कि बेथसदा का पूर्व नाम अलग था, बेथेजथा, इस प्रकार। और बेथेजथा का नाम का अर्थ होता है जैतून का घर। जो कुछ भी हो, परंतु बेथसदा कुंड था। बाइबल में दो बेथसदा के बारे में चर्चा हम पाते हैं। यरूशलेम में जो कुंड था उसे भी बेथसदा कहा जाता था, और गलील क्षेत्र में एक बेथसदा था जो जगह का नाम था। और यीशु मसीह जिस क्षेत्र में सेवकाई का शुरुआत किए और ज़्यादातर समय किए उस क्षेत्र था। उसके बाद में सामरिया आता है, उसके बाद में यहूदिया का क्षेत्र। और यहाँ पर यरूशलेम जो यहूदियों का यहूदिया का क्षेत्र था वहाँ पर हम देखने पाते हैं। और ये कुंड अभी नहीं है और जमीन भट्ठा हो गया है और पानी उसमें नहीं है। लेकिन आर्कियोलॉजिस्ट लोग वहाँ खुदाई करने के बाद में 1940 में पाया वहाँ एक कुंड नुमा जगह था। और कुंड इतना था कि नापने से 300 फीट लंबा था और करीब 150 फीट चौड़ा था। और विद्वानों का ऐसा मत था कि बीच से वो दो भाग किया हुआ था, इसलिए दो कुंड वहाँ पर था। परंतु एक बात था, उस कुंड का 5 किनारा था, इसलिए बाइबल में हम देखने पाते हैं 5 ओसारे के बारे में। 5 किनारा था और लोग किसी किनारे से भी सीढ़ी के माध्यम से नीचे उतार के पानी को छू सकते थे।
लोग छूते थे, नहाते थे। इसके साथ ही देखा जाता है वह बेथसदा का कुंड जो था भेड़ फाटक के निकट में था, यानी कि यरूशलेम शहर में प्रवेश करने के लिए बारह फाटक था। उन बारह फाटकों में से एक फाटक या गेट का नाम था भेड़ फाटक, जो वर्तमान में उस फाटक का नाम परिवर्तित होकर सेंट स्टीफन गेट कहा गया है। लेकिन एक बात है, जो भेड़ लोग बाजार से खरीदे जाते थे और मंदिर में उनको यदि बलिदान चढ़ाना इसी गेट से होते हुए लेना पड़ता था, और इसी गेट से होते हुए जाने के कारण से उस गेट का नाम भेड़ फाटक कहा दिया गया। देखिए, जो भेड़ों को बलिदान के लिए चढ़ाया गया जाता था वे लोग इस फाटक से आते थे, और परमेश्वर का मेमना जो यीशु मसीह भेड़ बनकर आया और अपना प्राण को यरूशलेम में दे दिया, वह भी इसी गेट से होते हुए आते हुए हम यहाँ देखने पाते हैं। एक बात है, किसी भी भेड़ को यदि बलिदान चढ़ाया जाता था, गेट से बेथसदा का कुंड 500 मीटर की दूरी था। उनको सबसे पहले कुंड के पास लाया जाता था, नहलाया जाता था और शुद्ध होकर ही उसको बलिदान चढ़ाया जाता था। इस प्रकार से यह कुंड न केवल मनुष्यों के लिए, ये जानवरों के लिए भी काम में उपयोग में लाया जाता था। ये बहुत अच्छी बात है। परंतु ये एक बात है कि यह कुंड बाद में सत्तर ईस्वी में रोमन सम्राट ने जब शहर को अपने अधीन में ले लिया, तहस नहस कर दिया, पूरे शहर को, मंदिर को तहस नहस कर दिया, उसी समय यह पुल जो कुंड था उसको भी तहस नहस कर दिया, और इसी कारण से हम उस रूप में आज नहीं देख पाते हैं। परंतु यहाँ जो घटना हुआ आश्चर्य काम यीशु के द्वारा, क्योंकि उस कुंड के पास यीशु आते हैं, कई सारे बीमारियों के बीच में से इसी व्यक्ति के पास जो अड़तीस वर्ष से बीमार से पड़ा हुआ था उसके पास आते हैं और उनको पूछते हैं कि आप चंगा होना चाहते हैं। उसके बाद उनको चंगाई देते हैं। स्वस्थ होकर वो व्यक्ति चलने फिरने लगता है। जो चलने फिरने नहीं सकता था वह व्यक्ति उस प्रकार का करने। तो ये आश्चर्य काम यूहन्ना अपने सुसमाचार में वर्णन करता है। यीशु मसीह अपने जीवन काल में अनगिनत आश्चर्य काम किया, उनमें से सिर्फ चौंतीस, थर्टी फोर आश्चर्य काम यूहन्ना ने अपने सुसमाचार में वर्णन किया है। आज का आश्चर्य काम बेथसदा के जगह हुआ, इसलिए शीर्षक मैंने रखा है बेथसदा में चंगाई। बेथसदा में चंगाई शीर्षक के अंतर्गत में सबसे पहला पॉइंट जिस पर हम चर्चा करेंगे वो तो कहता है, क्या आप चंगा होना चाहते हैं? यह यीशु का सवाल था उस अड़तीस वर्ष रोगी के लिए, क्या आप चंगा होना चाहते हैं? और उसका यीशु का पूछने के पीछे रीजन था, कारण था, क्यों वो चंगा होना नहीं चाहता था। इतने सालों से चंगाई होने के लिए वहां पर था, फिर भी यीशु जानबूझ के उसको पूछता है और पूछने का कारण भी था। असल में वह व्यक्ति, बीमार व्यक्ति, पानी की ओर टकटकी लगाए देखा हुआ था, क्योंकि पानी कब हिलने वाला है, हिलेगा तो कोई यदि नहीं जाता है तो सबसे पहले मैं पहुंच लूंगा, छू लूंगा, उसके बाद चंगाई प्राप्त कर लूंगा। इसलिए उसका ध्यान पानी की ओर था। जब यीशु ने उसे सवाल किया, उसका मुड़ कर यीशु की ओर देखने लगता है और यीशु की ओर देखना उसके लिए आशीष का कारण बन गया। देखिए, जीवन में हम किसकी ओर देखते हैं बहुत महत्वपूर्ण है। हम शैतान की ओर देखते हैं, हम दुनियादारी उन लोभ लालच पाप चीज़ों पर ध्यान देखते हैं कि प्रभु की ओर देते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। पतरस को देखते हैं, जब यीशु मसीह एक बार समुद्र में उस पानी के ऊपर में चलते चलते जा रहे हैं, तब पतरस ने देखा नौका से उनसे कहता, हे प्रभु आप हैं तो मुझे चलने की सामर्थ दीजिए। उसे कहता आइए, और प्रभु की ओर देखकर वो भी पानी में चलने लगता है। पतरस जब तक प्रभु की ओर देख रहा था ठीक से चल रहा था, जैसे उन्होंने इधर उधर उन्होंने दृष्टि फेरा, उन्होंने लहरों को देखा, डर गया, उनका विश्वास में संदेह उत्पन्न हो गया, डूबने लगा। यीशु मसीह हाथ बढ़ा उसे बचा लेता है। यीशु की ओर जब तक देखा ठीक था। आज सवाल उठता है, आप और हम किस ओर देख रहे हैं? कहीं दुनिया की ओर, सांसारिक वस्तुओं की ओर जिससे विनाश होता है, शैतान की ओर देख रहे हैं, या तो यीशु की ओर देख रहे हैं? यीशु की ओर तकना देखना जरूरी है यदि हम उस अनंत जीवन को प्राप्त करना चाहते हैं। कई लोग यीशु की ओर नज़र उठाना भी पसंद नहीं करते हैं, ये उनका समस्या है। परंतु एक बात के इनके जीवन में देखने पाते हैं, यह व्यक्ति अड़तीस बार से पढ़ा, यीशु की ओर न केवल देखा, उसका जीवन को देखिए, जो इतने सालों से अड़तीस साल वहां रहने के क्रम में कितने बार प्रयास होगा सबसे पहले कुंड में उतरने के लिए, और इसके लिए हो सकता है वहाँ भीड़ के कारण से, बीमारियों का भीड़ के कारण से धक्का मुक्की भी हुआ होगा, कई बार गिर गया होगा धक्का मुक्की से, फिर भी उन्होंने उम्मीद नहीं छोड़ा और वहाँ पर पड़ा हुआ है। देखिए, इतने सालों में कोई व्यक्ति चंगाई होना भी नहीं चाहता है या तो उम्मीद ही छोड़ देता है, परंतु इस व्यक्ति में थोड़ा सा उम्मीद तो है। और यीशु यहाँ पूछता है, क्या तू चंगा होना चाहता है? हम उसके समान कई जगह परिस्थिति देखने पाते हैं, लोगों का भीड़ के भीड़ होता है, ट्रेन में चढ़ने समय में धक्का मुक्की होता है। कई बार आप देखने पाते हैं अन्य अन्य जहाँ पर भीड़ जमा होता है, लोग एक दूसरे को धक्का मुक्की करते हैं, उस परिस्थिति में इसको देखने पाते हैं। इसलिए अपने प्रयास से तो असफल रहा, अपने आप को चंगा होने, अपने आप को ठीक करने में खुद स्वयं नहीं कर पाया। देखिए, ऐसा ही एक भयंकर बीमारी है जो कि है पाप है, और ये पाप से छुटकारा हम स्वयं नहीं प्राप्त कर सकते हैं। पाप से छुटकारा दूसरा को ही है, दूसरा के द्वारा ही हो सकता है, वो तो यीशु मसीह है। इसलिए हमें भी प्रभु की ओर देखना जरूरी है। दूसरी बात यहाँ देखने पाते हैं, वह व्यक्ति को प्रियजनों ने, उसके घर के लोगों ने आकर बैठा दिया, लेकिन कोई उसको मदद नहीं कर रहा है कि पानी जब हिलाया जाए पहले पहुंचा दे। परंतु जैसे यीशु उनको पूछता है क्या आप चंगा होना चाहते हैं, उनके मन में ऐसा लगता है ये ऐसा व्यक्ति है जो मुझे मदद करने के लिए आया हो, हो सकता है ये ताकतवर हो, शक्तिशाली हो, सुपरमैन हो, तब तो मुझे जरूर कर पहुंचा देगा, मैं ठीक हो जाऊं। उनके मन में थोड़ा सा उम्मीद जग जगते हम देखने पाते हैं।
मैं कहूँगा यीशु सुपरमैन नहीं था, सुपरमैन से बढ़कर था। हम अपने भाषा में मैं ऐसा कहता हूँ, यीशु ऊपरमैन था, क्योंकि ऊपर से आया और बहुत शक्तिशाली, उनके लिए कोई भी काम असंभव नहीं था। देखिए, तीन आंसर में से कुछ भी उनका हो सकता था जब यीशु ने पूछा, एक तो हाँ, दूसरा तो नहीं, या उम्मीद, वो जगह उम्मीद के साथ कुछ बोल सकता था। और यहाँ उसने हाँ भी नहीं कहा, ना भी नहीं कहा, परंतु एक बात देखने पाते हैं, कोई नहीं है जो मुझे पहुँचाए वहाँ तक। माने उसके मन में अभी उम्मीद जग रहा है कि ये व्यक्ति आया, हो सकता है ये मुझे वहाँ तक पहुँचा दे। देखिए, यीशु मसीह अपने समय पर उसको चंगा करने के लिए आए। हो सकता है उससे पहले भी आकर चंगा कर सकते थे। परमेश्वर अपने समय पर काम करता है। एक पास्टर का अपने जीवन के गवाही को मैं पढ़ रहा था, उस पास्टर का नाम था क्लॉटन विक्रमे रत्न। क्लॉटन विक्रम रत्न। वो अपने की पुस्तक में एक रोगी लड़की के बारे में चर्चा करते हैं जिसका नाम था नित्या। कहते हैं कि वो पैरालाइज्ड बीमारी से ये थी और उसका कमर से नीचे तरफ कुछ भी हलचल नहीं होता था, माने कि मरा हुआ बराबर था। और उनके पास वो प्रार्थना के लिए गए, पहली बार गए, दूसरी बार गए, जैसे जैसे एक से दो बार जाते हैं उसका बीमारी ठीक होने के बजाय और ज़्यादा बढ़ते। तीसरी बार गए और ही ज़्यादा उनका हालत खराब होने लगा। इनको आश्चर्य होने लगा, प्रार्थना के द्वारा ठीक होने के बजाय ये तो और बीमार हो रही है। तब प्रभु से वह अपने घर में प्रार्थना करने उनको एक डेट दिखाया और तारीख जब दिखाया उनको कहा कि ग्यारह फरवरी को, इलेवेंथ फरवरी को आप जाइएगा। और किस समय जाइएगा? उनको कहता है कि ये उन्नीस सौ इक्यासी की घटना है, सुबह के साढ़े तीन बजे। देखिए, जिस समय आदमी लोग सोते रहे होंगे ऐसे घड़ी में उनको जाने के लिए कहता है। प्रभु का आदेश उनको मानता है, वैसे ही समय में जाते हैं और उनके लिए उसी समय साढ़े तीन होने से पहले पहुंच जाते हैं, उनके लिए प्रार्थना करते हैं। जैसे ही साढ़े तीन का समय होता वो उठ के खड़ा हो जाते हैं और घुटने टेकने लगा प्रार्थना करना शुरू करते हैं। देखिए, प्रभु एक सुन अपने समय पर प्रार्थना को सुना और उस समय चंगा किया। उससे पहले भी उन्होंने तीन बार प्रार्थना किया, ठीक होने के बजाय ज़्यादा ही बीमार बढ़ रहा था, परंतु एक समय है प्रभु ने उनको चंगा किया। इसलिए हमें उम्मीद नहीं छोड़ना चाहिए। प्रभु सर्वसमर्थी है, हो सकता है देरी से ही सही, परंतु चंगाई देने वाला और सबसे से छुड़ाने सकने वाला ईश्वर है। इसलिए उन्होंने यीशु पर आशा और विश्वास किया। हालांकि हम इस रूप नहीं कह सकते हैं कि उन्होंने बहुत ही मजबूत विश्वास किया। इस प्रकार हम नहीं कर सकते, क्योंकि उनके अनुसार से आप मुझे चंगा कर दिए, उन्होंने नहीं कहा, हाँ नहीं कहा, उन्होंने सिर्फ इतना कहा कोई नहीं है जो मुझे उतार दे। देखिए, चंगाई होने के लिए विश्वास होना बहुत जरूरी है। एक विद्वान का कथन के अनुसार कहता है, तीन व्यक्तियों का विश्वास में से कोई एक विश्वास होना जरूरी है। पहला तो है कि यदि स्वयं जो रोगी व्यक्ति है उनका विश्वास होना चाहिए, ज-, ज-, जिसके जरिए से प्रार्थना हो रहा है, परमेश्वर सर्वशक्तिमान वो मुझे चंगा कर सकता है, उनके मन में दृढ़ विश्वास होना चाहिए। उसमें विश्वास नहीं है तो उनके प्रियजन जो उनके लिए चंगाई की उम्मीद करते हैं, उनके लिए दुआ प्रार्थना करते हैं, उनके प्रियजनों के प्रार्थना विश्वास के आधार पर उनको चंगाई दे दिया जाता है। तीसरा कहता है वो स्वयं का भी नहीं, यहाँ तो हम नहीं देखने पाते हैं, वो उतना स्ट्रांग बिलीफ उनमें नहीं था, उनके प्रियजन तो वहाँ थे ही नहीं। तीसरा कहता है जो व्यक्ति उनके लिए चंगाई के लिए प्रार्थना करता है या चंगाई के लिए उपाय करता है, उस व्यक्ति का विश्वास के द्वारा। और यहाँ पर हम देखने पाते हैं यीशु मसीह स्वयं अपने तरफ से उनको चंगाई प्रदान करते हैं। और चंगाई उनको देने के बाद में हम देखने पाते हैं कि वह स्वस्थ हो जाते हैं, चलने फिरने लगता है। ये दकरा, अ, बेथसदा का कुंड को जो पांच किनारा था, विद्वानों का ऐसा मत है कि ये पांच किनारा पांच पुस्तक को दर्शाता है। जो व्यवस्था के पुस्तक, जो पहला हम देख पाते हैं उत्पत्ति, निर्गमन, लय व्यवस्था, गिनती व्यवस्था, विवरण इत्यादि जो पांच पुस्तकें हैं मूसा की, ये पांच पुस्तकों को दर्शाता है। और परमेश्वर ने उन पुस्तकों में व्यवस्था की बातों को लिखे हुए हम पाते हैं। व्यवस्था मनुष्यों को दिया गया, लेकिन व्यवस्था किसी को बचा नहीं सका। वैसा ही है, व्यवस्था बचा नहीं सका, इस कारण से यीशु मसीह को इस दुनिया में आना पड़ा और अपना प्राण कलवरी के क्रूस पर दे दिया। वैसे ही इस व्यक्ति वहां पर अपने स्वयं को बचा नहीं सकता था, इसलिए यीशु को वहां आना पड़ा। वह कुंड जो पानी था ये बपतिस्मा का प्रतीक था, और यीशु मसीह पर विश्वास के द्वारा व्यक्ति बपतिस्मा लेता है और यीशु के द्वारा ही आनंद जीवन प्राप्त कर सकता है, क्षमा प्राप्त कर सकता है, नए जीवन को प्राप्त कर सकता है। और इस चीज़ों को यहाँ पर हम देखने पाते हैं। और इसलिए हमें भी यीशु पर विश्वास करना चाहिए ताकि हम अपने ये से छुटकारा प्राप्त कर सकें। आज भी प्रभु आपको मुझे चंगाई देना चाहता है। कई परिस्थिति में जो दबे हुए हैं, अपने आप से स्वयं से निकालना, हो सकता है कर्जा है, कर्जा से हम नहीं निकाल पा रहे, हो सकता है हम असफल रहे नौकरी पाने में, हो सकता है कई चीज़ हम करना चाहते हैं अपने से सफल नहीं रहे। प्रभु के पास है, प्रभु समय पर उन कामों को करने वाला है। मैं एक परमेश्वर के दास के बारे में पढ़ रहा था जो यूरोप में सेवा का काम किया। ये मुस्लिम परिवार में जन्मा हुआ था, जिसका नाम था हैथम, बेसमरी, हेथम बेसमरी उसका नाम था। और हेथम बेसमरी 50 साल का उम्र का था। और उस समय में क्या हुआ, अचानक से उनका बाएं आंख में इन्फेक्शन हो गया, वायरस का अटैक हो गया, इतने ज़्यादा अटैक हो गया उनको हॉस्पिटल में हॉस्पिटलाइज करना पड़ा। डॉक्टरों ने देखा, कहा कि एक खतरनाक वायरस इस पर अटैक हो चुका है, हम इसे बचा नहीं सकते हैं। एक हॉस्पिटल से दूसरा लिया, दूसरा से तीसरा लिया और तीसरा डॉक्टर उनको कहा कि हम आपको बचा नहीं सकते हैं, कल तक आप जिंदा नहीं रहेंगे। तब वह बहुत परेशान हो गया, क्योंकि बचपन से वह इस्लाम को मानने वाला व्यक्ति था और कट्टरतापूर्वक कुरान को पढ़ाई करके उसके जो चीज़ लिखा हुआ उन चीज़ों को याद किया हुआ था। इतने धर्म कर्म करने के बावजूद भी देखिए मेरे जीवन के साथ ये क्या हो रहा है। डॉक्टर ने उनके निराशा की बातों को कहने के बाद में वे चले गए। तब वह प्रार्थना अपने आप में करने लगा, इतने साल कुरान पढ़ा, हे अल्लाह आप मुझे इस प्रकार से तकलीफ दे रहे हैं। वो चाहता था कि उसके आँख खराब होकर वो अपंग होकर जीवन व्यतीत करना नहीं चाहता था। मेरा प्राण को ले लीजिए, क्योंकि मैं नहीं चाहता मेरा आँख खराब हो जाएगा वायरस के कारण से, बचा नहीं सकते ऐसा कर रहे हैं, तो अच्छा है कि मैं मर जाऊं, जिंदा न रहूं। लेकिन उसी बीच में थोड़ा सा उनका आँख झपक रहा था, अचानक से कोई व्यक्ति उनकी ओर आ रहा है बहुत तेज रोशनी के साथ में। जब देखने लगा कोई व्यक्ति उसके निकट आया और उससे बातें करने लगता है। उनसे कहता है कि अभी तो तुम्हें और बहुत कुछ काम करना है, अभी मरना नहीं है। वो जब आंख खोलकर देखने लगता है तो आप कौन हो कहता है। वो कहता है मैं यीशु हूँ। तब ये कहता है अरे मैं इतना जल्दी मर गया, डॉक्टर ने तो कहा कि कल तक मर जाओगे। ये सरप्राइज होने सोचने लगा हो सकता है मैं स्वर्ग में पहुंच चुका हूँ मरने के बाद में। वो यीशु से पूछने लगता है तो मोहम्मद किधर में है जिसका मैं इतने सेवा आराधना करते आया हूँ बचपन से। वो कहता है वो मर चुका है, वो तो जिंदा ही नहीं है। तब उनको प्रभु ने उनको चंगाई देता है। और देखिए दूसरा दिन जब डॉक्टर आते हैं, वो उम्मीद ये से रात के समय वो व्यक्ति मर गया हो, देखता है कि वो बैठा हुआ है चेयर पर, उसके उससे अच्छी से बात अच्छी से बात कर रहे हैं। तब वो तजुब होने लगता है। फिर उसके बाद में वो छुट्टी होकर अपने घरों को जाते हैं। प्रभु का सेवा का काम 20 वर्षों से विश्वासतापूर्वक कई देशों में, रसिया, अमेरिका, दूसरे बड़े बड़े देशों में होकर यूरोप में सेवकाई का काम जारी है। परमेश्वर अपने समय पर उनको चंगाई दिया और चंगाई के साथ उनके जीवन भी परिवर्तित कर दिया। जिस ईश्वर को मानता था उस ईश्वर को छोड़कर वह यीशु का विश्वासी बन जाता है उस दिन के बाद में। हालांकि इसके बाद में कई सारे लोग उसको मारने का प्रयत्न किया गया, क्योंकि वह अपने विश्वास में परिवर्तन कर देने के कारण से, परंतु प्रभु ने बचाकर सेवकाई का काम अब भी इस्तेमाल कर। दूसरा पॉइंट जिस पर हम चर्चा करेंगे वो तो है अपनी खाट उठा का उठा और चल फिर। यीशु मसीह उसे चंगाई देने के बाद में क्या कहता है, अपनी खाट उठा और चल फिर। जैसे ही वो उठने लगता है वो चंगा हो जाता है और अपना चटाई या खाट जो था जिसमें वो सोया करता था, रेस्ट करता था, उठाकर चलने फिरने। इतना जोश में था कि उससे पूछा नहीं आप कौन हैं और आप कैसे ऐसे कर दिए हैं, परंतु चलने फिरने लगता है। परंतु वहाँ भीड़ के कारण भी यीशु मसीह से उनका मुलाकात तुरंत नहीं होता है। उस समय फसह का पर्व का अवसर होता था। उस समय यरूशलेम में लोग दूर दूर से आया करते थे। हालांकि कहा जाता है इतिहासकारों का, उस समय में जब हेरोद राजा था, यरूशलेम का पॉपुलेशन या जनसंख्या सिर्फ चालीस हजार था, लेकिन आप देखिएगा लाखों लाख लोग बाहर से आते थे और त्यौहार मनाने के लिए, और इस कारण से भीड़ के कारण से उनसे अलग हो गया था। बाद में उससे मिला और उससे पूछा कि यीशु ने उससे कहा फिर से पाप मत करना ताकि इससे ज़्यादा भयंकर बीमारी तुम में ना आए। इसका मतलब इन्होंने पाप जरूर किया था, वह पाप का परिणाम सब इस प्रकार का है। परंतु यीशु कहता है दोबारा पाप मत करना, फिर से पाप मत करना। और जब यहूदी अगुओं ने देखा ये चट्टाई या खाट उठाकर चल फिर रहे, उनसे कहा ये तो गलत है, तुमको विश्राम दिन सबत का दिन में ये सब नहीं करना है, क्योंकि यहूदियों का नियम था सबत का दिन में किसी प्रकार का काम नहीं करना है। सबत का दिन में क्या क्या नहीं करना है, ये थर्टी नाइन प्रकार का उन्होंने एक नियम बना दिया था। और उसमें से एक था बोझ उठाकर चलना या बोझ उठाना एक मना ही था। और उन्होंने वो खाट उठाकर या चटाई उठाकर चलना फिरना, बोझ उठाकर चलना फिरना, और जो व्यक्ति उल्लंघन करता उस व्यक्ति को पत्थर उठाकर पत्थर से मार मार के मार डालना था। इस प्रकार की कड़ी चुनौती उनके पास में। इसलिए जब उनको कहा कि आप ऐसा नहीं कर सकते हैं, तब उन्होंने कहा जिसने मुझे चंगा किया उसने ऐसा किया, मुझे कहा कि खाट उठाकर चल फिर। जब यीशु उनको बता दिया कि यीशु से दूसरा बार मुलाकात होता है, तब वो जान जाता है कि यह यीशु मुझे चंगा किया। तब याजकों को जाकर बता देता है कि यीशु मुझे चंगा किया। तब ये लोग यीशु से वाद विवाद करने के लिए आ जाते हैं। विश्राम दिन को वो काम कर रहा है जो कि चंगाई करना इलीगल है, नहीं करना चाहिए, और ये वो ऐसा कर रहा है। परंतु हम देखने पाते हैं कि यीशु मसीह उनको कहता है परमेश्वर काम कर रहा है, इसलिए मुझे भी काम करे, क्योंकि परमेश्वर की ओर से आया हुआ है। परमेश्वर कभी विश्राम नहीं करता है। देखिए, सूरज उगना, हवा का चलना, बारिश करना, ये संडे हो या कुछ भी दिन हो, ये सब दिन चलते ही रहता है, होते ही रहता है अपने हिसाब से। ये ईश्वर ही है जो सारे सृष्टि को नियंत्रण कर रहा है, इसलिए वो काम कर रहा है। वो जब काम कर रहा है, यीशु को भी काम करने की आवश्यकता है, इसलिए इसमें कोई घबराने की बात नहीं है।
परंतु वह व्यक्ति चलने फिरने लगा, यीशु का आदेशों का पालन किया। देखिए, चलना फिरना सही बात है, एक जगह पड़े रहना, बीमार के कारण से पड़े रहना ये सही नहीं है। जीवित मनुष्य का एक ही स्वभाव है, हम चुपचाप नहीं रहते हैं, चलना फिरना, बातें करना, हिलना डुलना इत्यादि है। माने बढ़ना या इधर से उधर चलना ये हमारा स्वाभाविक है, जीवित प्राणी होने का एक निशानी है। हम देखने पाते हैं विज्ञान आज तरक्की की ओर बढ़ रहा है। आज जो भी है वहाँ पर रुका हुआ नहीं है। यह व्यक्ति अड़तीस वर्ष से एक जगह रुका हुआ था, परंतु अब उनके पास में चंगाई मिल गया, वो चलने फिरने लगा, इधर उधर बढ़ने लगा। हम किसी चीज़ में हम रुक नहीं जाते हैं। हमारा जो एज है पाँच साल बाद इतना नहीं, अपने आप से बढ़ना ही है। ये जीवित प्राणी का ये है। पेड़ को देखेंगे आज जो है एक दो साल के बाद वो बड़ा भी बड़ा ही हुआ रहेगा। साइंस को देखते हैं आज जो है दस साल बाद में और भी उन्नति किए रहेगा, यानी कि बढ़ना, उन्नति करना, आगे बढ़ना, ये जीवित प्राणी का एक निशानी है। आज साइंस को देखिए, जो चीज़ कुछ साल पहले नहीं था आज क्या है, आने वाले दिन में और क्या हो सकते हैं। मैं जब वचन का अध्ययन कर रहा था, मैं देख रहा था कि कौन लोग कितना ऊंचा बिल्डिंग बना सकते हैं, उस पर होड़ लगा हुआ आज भी समय। अब तक तो हम तो दुबई का बुर्ज खलीफा को सबसे ऊंचा टावर माना करते थे, परंतु धीरे धीरे अब बहुत सारे ऐसे टावर और ये सब बिल्डिंग बनने लगे। अमेरिका में एक बिल्डिंग जो बन रहा है, आ, अल्टीना टावर नाम से है, ये 3.2 किलोमीटर, यानी कि हम बुर्ज खलीफा एक किलोमीटर से भी थोड़ा कम है, ये तीन थ्री पॉइंट टू किलोमीटर ऊंचा ये लोग बिल्डिंग बनाने में लगे हुए हैं। और उससे कहा जाता है कि दस लाख लोग उसमें रह सकते हैं, इतने ज़्यादा लोग। उसके बाद में एक्सिट फोर थाउजेंड ये टावर जापान के द्वारा बनाया जा रहा है, ये तो और ऊंचा चार किलोमीटर तक ऊंचा ये लोग बनाने में लगे हुए हैं, और ये भी कुछ ही साल में बनकर तैयार होने की संभावना है। टोक्यो टावर जो कि जापान के द्वारा और एक बनाया जा रहा है, उन्होंने दस, ये तो अगले प्रोजेक्ट है, अभी शुरू नहीं हुआ है, अगला प्रोजेक्ट दो हज़ार तीस में शुरू होगा। कहा गया है कि ये दस किलोमीटर ऊंचा बिल्डिंग बनाने का प्लानिंग में है। इसी के साथ हम देखते हैं कि और एक जो कि अमेरिका के द्वारा बनाने का उन्होंने प्लान बनाया है, अभी शुरू नहीं हुआ है, प्रोजेक्ट खाली बना है। और स्टार ट्राम जनरेशन टू करके ये लोग बीस किलोमीटर ऊंचा तक, और वहाँ से वे लोग अंतरिक्ष में लिफ्ट लगाएंगे, जहाँ अंतरिक्ष स्टेशन है वहाँ तक आना जाना सुविधा हो सके, आसानी से जा।
ये लोग तरक्की तरक्की आगे ही बढ़ते जा रहे हैं। वैसा ही हम आत्मिक जीवन में जब आज पाप में गिरे हुए हैं, हम गिरे हुए अवस्था में ना रहे। प्रभु चाहते हैं हम चलें, बढ़ें, आगे जाएं, उन्नति करें, तरक्की करें आत्मिक जीवन में। जैसे हम लौकिक जीवन में हम सोचते हैं करने के, आत्मिक जीवन इस व्यक्ति को यही बात कहा गया था। यीशु का आज्ञा को माना, उन्होंने चलना फिरना। देखिए उस समय इतना कठोर नियम था। आप देखिएगा एक इसराइली जवान के विषय में, जब मिस्र देश से किनान देश इसराइल लोग जा रहे थे, जब सबात का दिन में वो लकड़ी फड़ रहा था, लोगों ने पकड़कर मूसा के पास लाए। सबात का दिन में वो काम कर रहा था जो उसे नहीं करना चाहिए। उन्होंने कहा मुझे परमेश्वर ने कुछ आदेश नहीं दिया, मैं परमेश्वर से बात करता हूँ। वो परमेश्वर से प्रार्थना करता है। प्रार्थना के बाद परमेश्वर उससे क्या कहता है, आप लोग शहर से बाहर में ले जाइए, पत्थर उठे, पत्थर से मार मार के उसको मार डालिए। और वैसा ही किया गया। देखिए इतना कड़ा नियम था। अभी उस प्रकार का नियम नहीं है सबात का दिन के लिए। परंतु हम यदि डॉक्टर मार्टिन लूथर के काटकिस्मों को पढ़ेंगे, जो धर्मशास्त्र के आधारित उन्होंने बनाया, उस पर तीन प्रकार के कामों की चर्चा वो कहते हैं। पहला प्रकार का काम धर्म का काम, जैसे कि गिरजा, बेनती, प्रार्थना इत्यादि जुड़े हुए हैं, ये धर्म का काम करना है। दूसरे प्रकार का काम प्रेम का काम, जो कि हम एक दूसरे के सेवा शुद्धि करना, बीमारों को देखना, कंगालों को इत्यादि जो है प्रेम का काम है, ऐसे कामों को उस दिन कर सकते हैं। तीसरे प्रकार के बहुत जरूरी काम जो उस दिन नहीं करने से बहुत नुकसान हो सकता है, जैसे हमारा कोई जानवर यदि कुआं में गिर गया उसे निकालना, इस प्रकार का जरूरी काम जो है उस दिन करना चाहिए। परंतु आप इस प्रकार का नियम नहीं किसी को मार डालना है। परंतु ये एक बात है, हमें सबात का दिन को ईश्वर के निमित्त समय देना है, ईश्वर की आराधना करना, धन्यवाद करना, प्रशंसा करना है, ये तो है। परंतु ये एक बात है, खाट उठाकर चल फिर, जैसे उससे कहा उन्होंने आदेशों का पालन किया, आपको मुझे भी ईश्वर के आदेशों का पालन करना चाहिए। ईश्वर का आदेश पालन के बिना हम स्वर्ग को जा ही नहीं सकते। मत्ती सात अध्याय इक्कीस पद में कहता है, जो हे प्रभु हे प्रभु कहते हैं उनमें से हर एक कोई स्वर्ग को नहीं जाएंगे, परंतु जो पिता की इच्छा पर चलता है, यानी कि ईश्वर की इच्छा पर चलता है, वही लोग जा सकते हैं। इसलिए आइए हम इस वचनों से जो सीखते हैं, परमेश्वर पर अपना विश्वास को केंद्रित करें, जो हम जिस परिस्थिति में उससे हमें छुटकारा दिला सकता है, आज़ाद दिला सकता है, और उस अनंत जीवन को जाना चाहते हैं, उसके आज्ञाओं का पालन करें। परमेश्वर वचन का अधिक से आशीष दे, आमीन। हम प्रार्थना करें। सेनाओं के जीत पिता धन्यवाद देते हैं, आज के वचन का हमसे बात है किया। हर एक सुनने वाले छोटे बड़े सबों को अपने स्वर्ग के आशीष से भर दे। हर एक जितने बीमार हैं उनके प्रति दया दृष्टि कर, अपने सामर्थ्य हाथों को बड़ा यीशु के नाम से उन्हें चंगाई दे। हर एक जो विश्वास में कमजोर के विश्वास को दृढ़ और मजबूत कर। प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। यदि अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इसी घड़ी नीचे जो रेड बटन है उसे प्रेस करके सब्सक्राइब कर दीजिए और जो बेल आइकन निकले उसे प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए, ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। धन्यवाद।